प्रभु चरणों में वंदन करते हुए मैं प्रशांत सोलंकी स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने परिवार Vocab Wonders पे। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत शानदार होंगे और बेहतरीन ढंग से पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। तो पिछले कुछ दिन से वीडियो नहीं आ पा रही थी, एक बुक पे काम चल रहा था जो कि ऑलमोस्ट फाइनल हो गई थी, जहाँ पे मेरा थोड़ा सा रोल ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसके चलते उस बुक में थोड़ा सा टाइम देना, सारी चीज़ों को मैनेज करना, जिसके चक्कर में टाइम में नहीं निकाल पाए, जिसके लिए तहे दिल से आपसे माफ़ी चाहूँगा। लेकिन क्योंकि बुक आपकी कंप्लीट हो चुकी है, मैं आपको बता देता हूँ, सीजीएल वॉरियर की बुक पर काम चल रहा था। सीजीएल का आपका जो एग्जाम आने वाला है, जिसके लिए एक ऐसी किताब जो कि प्रॉपर एक प्रैक्टिस किताब जिसको आप लेके कंप्लीट तरीके से पिछले दो तीन साल के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर सकते हैं। न सिर्फ प्रैक्टिस कर लें बल्कि मैं एक एक क्वेश्चन का डिटेल में एक्सप्लेनेशन आपको मिल जाए और उनसे जुड़े हुए सारे कॉन्सेप्ट्स मिल जाएं, जिससे कि आपको रिवीजन करने के लिए बार बार क्लासेस ना देखनी पड़े, जिससे कि आपको रिवीजन करने के लिए बार बार इतने मोटे नोट्स ना उठाने पड़े। इन सभी चीज़ों को हमने प्रयास करते हुए एक सीजीएल वॉरियर की किताब आपकी तैयार की है। बहुत जल्दी किताब आपके लिए उपलब्ध होगी, लेकिन पिछले कुछ समय से इसीलिए आपकी क्लासेस नहीं आ पा रही थी। बट इस कुछ समय में हमने कुछ चीज़ें रियलाइज भी करी जिनको मैं अभी आपके सामने शेयर भी करूंगा। तो आज तो हमारी डे 54 की क्लास है। ऑलरेडी चौवन क्लासेस किसी भी सीरीज के अंदर काफ़ी होती हैं, बट फिर भी एक दो चीज़ें जो मैं आपको बताना चाहूँगा। बात यह है, जैसे मैंने रियलाइज़ करा कि अगर आप कंप्लीटली तरी, कंप्लीट तरीके से मेरे ऊपर निर्भर रहेंगे और डेली का डेली आप एक पेज जिस दिन क्लास नहीं आई उस दिन नहीं पढ़ पाते होंगे, आप आगे नहीं बढ़वा रहे होंगे, तो वो थोड़ा सा आपके लिए नेगेटिव पॉइंट साबित हो सकता है। इसीलिए मैंने ये डिसाइड करा है कि अब से, क्योंकि देखो जैसे आज की क्लास हम देखेंगे, अभी पहले एक बार क्लास भी स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सो Vocab संजीवनी Express डे 54 OWS यानी one word substitution की क्लास नंबर 18 है और ये पेज नंबर 74 पे गिवन है। बाकी क्लास को शुरू करने से पहले बता दूं, ये हमारा इंग्लिश का रिकॉर्डेड बैच है, VOD batch, video on demand. और ये जो बैच है ये आरजी विक्रमजीत ऐप पे अवेलेबल है। सिर्फ 699 के फी में लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में आपको इतने सारे फीचर्स के साथ में ये बैच मिलता है। एकदम फुली फीचर्स से लोडेड बैच है। सो जबरदस्त बैच है, आप सभी लोग इस बैच का फायदा उठा सकते हैं और आरजी विक्रमजीत ऐप से चेकआउट कर सकते हैं। आज की क्लास का पहला वर्ड है the study of earthquakes. Earthquakes की जो स्टडी होती है उसको क्या बोला जाता है? तो आप सभी जानते हैं, बचपन से पढ़ते आए होंगे कि सिस्मोग्राफ होता है, मतलब सिस्मोग्राफ होता है वो वाला यंत्र जिसके अंदर हम कहते हैं कि भाई जिससे हम भूकंप की तीव्रता को मापते हैं। तो सिस्मोलॉजी हो जाती है भूकंप की तीव्रता को मापने का विज्ञान। तो स्टडी ऑफ अर्थक्वेक्स क्या हो जाता है? सिस्मोलॉजी। सो अब ये आसान शब्द है, बहुत आसान शब्द है, इसको याद करने के लिए ना ट्रिक की जरूरत है ना किसी और चीज की, बेहद सिंपल वर्ड है। अगर इसके लिए भी ट्रिक की जरूरत पड़ रही है तो मेरे भाई आपको बार बार रिवीजन करने की जरूरत है और कुछ नहीं, ठीक है। सो सिस्मोलॉजी होता है। सो सिस्मोलॉजी बेसिकली क्या होता है, ये देखो सिस्मोग्राफ का दे रखा है एक फोटो यहाँ पे। तो सिस्मोग्राफ होता है भूकंप को मापने वाला यंत्र, यंत्र तीव्रता मापने वाला, और सिस्मोलॉजी यानी कि जो भूकंप की विज्ञान है उसको बोल देते हैं। अगला जो आपका संबंध, जो वर्ड है to walk aimlessly, walk और मूव एट अ स्लो या रिलैक्स्ड पेस, यानी कि बहुत कम स्पीड में वॉक करना, एमलेसली वॉक करना, धीरे धीरे टहलना, इधर उधर से चलना, तो बिना पर्पज के ऐसे ही घूमना, उसको क्या बोलते हैं? इसको बोला जाता है मेरे भाई एम्बल। ये कई बार वर्ड आ चुका है आपका एम्बल। एम्बल यानी मंद गति से चलना। अब आप इसको कैसे याद रख सकते हैं? देखो एम्बल से मिलता जुलता साउंड है आपका हम्बल, और हम्बल का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो बड़ा पोलाइट है, जो बड़ा आप बड़े प्यार से बोलता है, और जो प्यार से बोलता है नहीं धीरे धीरे बोलता है, तो धीरे धीरे चलना या धीरे धीरे बोलने वाला व्यक्ति कैसा होता है? हम्बल होता है। यानी amble humble, amble humble, amble humble, यानी धीरे धीरे, एम्बल हम्बल धीरे धीरे, एम्बल हम्बल धीरे धीरे, ऐसे कनेक्ट करके याद रख सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से याद रख सकते हैं। तो ये भी आसान वर्ड है, कुछ मुश्किल नहीं है, बाकी फिर भी याद रखेंगे इसको। अगला वर्ड है a sound that can not be heard, जिस चीज को सुना नहीं जा सकता। अब देखो हम बार बार जब भी क्लास शुरू कर रहे होते हैं अक्सर पूछते हैं एम आई ऑडिबल। ऑडिबल यानी आप मुझे सुन पा रहे हैं, यानी कि मेरी आवाज सुनने लायक है। अगर ऑडिबल है यानी कि सुनने लायक है, अगर ऑडिबल नहीं है तो इनऑडिबल हो जाएगा, तो सुनने लायक नहीं है तो क्या हो जाएगा? इनऑडिबल। अब इसके लिए भी अगेन कोई ट्रिक की जरूरत नहीं है, तो जो सुनाई ना दे वो इनऑडिबल। अब देखो ये ऐसे वर्ड्स को मैंने कंसीडर करा, साथ ही साथ में मैंने आप लोगों की हालत को कंसीडर करा कि भाई अगर मेरी कंटिन्यूटी में ब्रेक आता है तो कहीं ना कहीं आपकी पढ़ाई में भी ब्रेक आ जाता है। तो हमने एक और तरीका निकाला जिससे कि ना तो आपकी पढ़ाई में ब्रेक आएगा। मान लीजिए जैसे आज हमारी सीजीएल वॉरियर पे किताब पे काम चला, कल को हो सकता है हम मेन बुक पे काम कर रहे होंगे, फिर हमारी चार दिन की छुट्टी हो जाए, या कोई त्यौहार आ जाता है फिर हमारी छुट्टी हो जाए। यानी कि क्लासेस का होना, अगर आप पूरे तरीके से क्लासेस पे डिपेंडेंट रहो तो ऐसे केस में हो सकता है कि आपका थोड़ा सा नुकसान हो जाए। तो क्या किया जाए कि आप क्लासेस को भी देखते रहें और आपका नुकसान भी ना हो। तो हमने एक चीज सोची जिसमें हम क्या कह सकते हैं, जैसे Vocab संजीवनी किताब से इसी संजीवनी सीरीज के अंतर्गत ही अगली क्लास से हम क्या करने वाले हैं, जैसे कि मैं आपको एक बार बताता हूँ। Vocab संजीवनी एक बार यहाँ पे दिखाई नहीं दे रही है, कहाँ गई यहाँ से, ठीक है। तो मान लीजिए जैसे संजीवनी की हमारी किताब है, अब किताब में बहुत सारे वर्ड्स हैं। अब तक हम क्या कर रहे हैं, हर पेज के हर एक शब्द को आपको पढ़ा रहे हैं, तो आप इंतजार करते हो कि जब भी पढ़ेंगे जब सर पढ़ा देंगे। अब हम क्या करने वाले हैं, देखो पहली बात, जैसे सोलह सत्रह क्लासेस आपकी वन वर्ड्स में दे दी, दस ग्यारह क्लासेस आपकी सिनोनिम्स में दे दी, बारह पंद्रह क्लासेस आपकी ईडियम्स की भी दी हैं, दस बारह क्लासेस आपकी एंटोनिम्स की भी दी हैं। मैं कहीं ना कहीं आपको एक पर्सपेक्टिव दे चुका हूं, मैं कहीं ना कहीं आपको एक तरीका दे चुका हूं, मैं कहीं ना कहीं आपको दे चुका हूं कि आपको अल्टीमेटली पढ़ना कैसे है, आपको ट्रिक्स बनानी कैसे है, किस तरीके से थॉट प्रोसेस से आपको पढ़ना है। लेकिन फिर भी आप हर वर्ड का ट्रिक नहीं बना पाएंगे। तो पहली बात तो क्या है, एक टीचर का जो रोल होता है मेनली वो ये होता है कि मैं आपको एक पर्सपेक्टिव दूं, मैं एक सोचने का नजरिया दूं, मैं एक तरीका दूं। सो पचास क्लासेस में I hope आपको तरीका तो मिल ही गया होगा।
समझ रहे मेरी बात को? तो पहली बात यह है कि अब से हम हर एक शब्द को नहीं कर रहे होंगे। तो क्या इस सीरीज को हम बंद कर रहे हैं? बिल्कुल नहीं बंद कर रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, जैसे अब तक हम क्या कर रहे थे भाई, ये इनऑडिबल, ये सिंपल सा शब्द है, इसको मैं एक घंटा यहाँ पे एक्सप्लेन करूं, इसमें टाइम निकालूं, इसमें आपका भी टाइम जाया होगा, मेरा भी होगा, ठीक है। इससे बढ़िया क्या है, वीडियो की लेंथ बेशक छोटी रख लें, लेकिन सिर्फ और सिर्फ वही शब्दों को कवर करें जो शब्द आपको परेशान करने वाले हैं। यानी कि अपनी किताब में से सीक्वेंस वाइज, जैसे अभी हम जो भी पेज पे चल रहे हैं, लाइक मान लीजिए हम सत्तरवें पेज पे चल रहे हैं, तो इकहत्तर, बहत्तर, तिहत्तर पेज पे उसी सीक्वेंस में ऐसे शब्द जो आपको परेशान करेंगे, ऐसे शब्द जो आपको समझ कम आएंगे, ऐसे शब्द जो आपको याद कम होंगे, उन शब्दों के ट्रिक बना के अगर आपको सिखाया जाए तो कैसा है। यानी कि जो आसान आसान शब्द हैं उनको फिल्टर आउट कर दें और सिर्फ ऐसे शब्द जिनके बढ़िया बढ़िया ट्रिक बना के आपको याद कराया जाए, जो शब्द आपको परेशान करने वाले हैं। इससे क्या होगा, आप लगातार पढ़ते रहिए। मान लीजिए कि आप पिचासीवें पेज पे पहुंच गए, लेकिन क्लास अभी सत्तरवें पेज पे पहुंची, कोई दिक्कत नहीं है, आपने पिचासी तक याद कर लिया। जैसे ही क्लास आपकी पिचासीवीं तक पहुंच रही होगी तो आप देखोगे कि आपको सिर्फ और सिर्फ वो शब्द मिल रहे होंगे जिनको आपको बार बार रिवाइज करने की जरूरत है, आपको जिनको बार बार पढ़ने की जरूरत है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। दूसरा, थोड़ा सा जल्दी जल्दी भी कवरेज आपकी होने लग जाएगी, क्योंकि एक दिन में फिर छः छः सात सात पेजेस के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वर्ड्स है वो हो जाएंगे, क्योंकि ड्यूरेशन कम नहीं करेंगे। वही तीस पैंतीस मिनट के अंदर हम क्या करेंगे कि अगले पांच छह पेज के जो मुश्किल मुश्किल शब्द हैं वो एक बार में एक ही क्लास में करा दिए, फिर पांच छह पेज के मुश्किल मुश्किल शब्द एक ही क्लास में करा दिए। तो इससे आपकी भी कॉन्टिन्यूटी बनी रहेगी और आपको फायदा भी ज्यादा होगा। आपको वही शब्द यहाँ पे मिलेंगे जो क्रीम कंटेंट है, जो कि आपके लिए ज्यादा परेशान करने वाले शब्द हैं। सो अगली क्लास से हमारा इसी तरीके से पैटर्न चलेगा, क्लासेस कंटिन्यू आएंगी, लेकिन थोड़ा सा, क्योंकि अल्टीमेटली देखो किसी भी चीज को शुरू करना एक आसान काम होता है, लेकिन यहाँ पे Vocab संजीवनी 304 पेजेस की किताब है, उसको कंप्लीट करना 300 क्लासेस को लेने में बहुत सारा टाइम लग जाएगा, उतने टाइम में आपका पेपर भी आ जाएगा। तो हमें ज्यादा जरूरी यह है कि जो चीजें आपको परेशान करें उनमें मैं आपकी मदद करूं। तो हम अब से इसी चीज को कंटिन्यू करते हुए ऐसे चलेंगे। अगर फिर भी किसी बच्चे को दिक्कत है, कुछ है, तो आप एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप किस तरीके से कंटिन्यू करना चाहते हैं, हर एक वर्ड या फिर सिर्फ जो ऐसे शब्द हैं जो आपको याद होने में परेशान करेंगे वो शब्द। तो आगे बता देना, ट्रिक के माध्यम से उसी से हम कंटिन्यू करेंगे। आगे देखेंगे अगला जो आपका वर्ड है a glass container to keep fish. अब देखो सब जानते हैं एक्वेरियम, भाई कितनी बार आपने सुना है। अब इस वर्ड को हम यहाँ पर डिस्कस करें तो इसका कोई मतलब थोड़ी ना निकलता है। एक्वेरियम यानी कि वो कांच का कंटेनर जिसमें मछली रखी जाती है। तो ऐसे शब्दों को अवॉइड करके हम आसान आसान शब्दों को छोड़ के मुश्किल शब्दों की हम बात कर रहे होंगे वहां पे, ठीक है। अगला वर्ड देखेंगे, formally put an end to a system, practice और इंस्टीट्यूशन, यानी कि फॉर्मल तरीके से किसी सिस्टम को खत्म कर देना, किसी प्रैक्टिस यानी कि कोई काम जो हो रहा है उसको खत्म कर देना, या फिर किसी इंस्टीट्यूशन को बंद कर देना, इसको बोलते हैं भाई किसी को एबोलिश कर देना। सो एबोलिश करने का मतलब क्या होता है, किसी चीज को बंद कर दिया, किसी को खत्म कर दिया, खास करके कोई कानून को भी खत्म करने के लिए हम बोल सकते हैं, हालांकि कानून के लिए रिवोक भी लगाते हैं, कानून को हटा लिया जाता है। सो एबोलिश को आप कैसे याद रख सकते हैं, आपने एक वर्ड सुना होगा डेमोलिश।
डेमोलिश का मतलब होता है किसी को ध्वस्त कर देना, तबाह कर देना। सो डेमोलिश से एबोलिश को आप याद रख सकते हैं कनेक्ट करके। So demolish, abolish, demolish, abolish. जब बिल्डिंग वगैरह को ध्वस्त करते हैं तो डेमोलिश करते हैं, जब किसी सिस्टम को ध्वस्त करते हैं तो एबोलिश करते हैं, ठीक है। आगे देखेंगे अगला जो आपका वर्ड है that is a fictional being from another world, a person belonging to a foreign country. यार दूसरे देश का हो या किसी दूसरे गोले से आया हो, दूसरी दुनिया से, आपने पीके मूवी देखी होगी, एलियन होता है ना जो दूसरी दुनिया से आए होते हैं, तो बस वही है एलियन। आसान शब्द है, इसको याद करने के लिए ट्रिक व्रिक की जरूरत नहीं है भाई, ठीक है। एलियन जो होते हैं वही आपके। Next, showing great attention to details and correct behaviour और केयरफुल इन परफॉर्मिंग ड्यूटीज। कोई व्यक्ति जो ग्रेट डिटेल्स दे, यानी हर एक चीज पर प्रॉपर ध्यान दे, ये चीज ऐसे नहीं ऐसे होगी, ये चीज ऐसे नहीं ऐसे होगी। जैसे एक व्यक्ति होता है जो टाइम पे आने पे पूरा ध्यान देता है, उसको बोलते हैं पंक्चुअल। और ऐसा व्यक्ति जो हर चीज पर प्रॉपर ध्यान देता है उसको हम बोलते हैं पंक्चुलियस। क्या बोलते हैं? पंक्चुलियस। सो पंक्चुलियस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। याद कैसे रखेंगे भाई? देखो पंक्ट से आप ऐसे याद रख लेना, जो पूरा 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 ध्यान देता है। पंक्चुएशन पे ध्यान देना तो पंक्चुएशन हो गई। पंक्चुअल वो व्यक्ति, देखो जो कॉमा वोमा पे भी ध्यान देता है वो पंक्चुएशन हो जाती है, जो टाइम पे आने पे ध्यान देता है वो पंक्चुअल हो जाता है, और जो हर चीज पे ध्यान देता है उसको पंक्टिलियस बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? पंक्टिलियस बोल देते हैं। सिंपल सा शब्द है। सो पंक्चुएशन पर ध्यान देने वाला बहुत ही क्या होता है? पंक्चुअलियस होता है। आगे देखेंगे अगला आपका जो वर्ड है that is a medical condition in which somebody partly और कंप्लीटली लूजेस their memory. मतलब एक मेडिकल कंडीशन की बात है जिसमें कोई व्यक्ति पार्शियली या पूरे तरीके से अपनी मेमोरी को खो देता है, उसको क्या बोलते हैं? इसको बोला जाता है अमनेसिया। अमनेसिया, देखो ये कई सारे वर्ड्स होते हैं मेडिकल से रिलेटेड, सारे ए से ही शुरू होते हैं। So amnesia, amnesia basically loss of memory, loss of memory, ठीक है। एक होता है एस्फिक्सिया और एक होता है अफेसिया। इन दोनों वर्ड्स के मीनिंग आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, एस्फिक्सिया और अफेसिया, इनका क्या मीनिंग होता है, ठीक है। सो याददाश्त स्मृति को खोना यानी कि अमनेसिया। कैसे याद रख सकते हैं? देखो ये आमिर खान का गजनी मूवी का सीन देखा है आपने, ऐसे लग रहा है आमिर खान कह रहा है अच्छा I am in Asia, I am in Asia, यानी मेमोरी चली गई, उसको पता ही नहीं चल रहा कि मैं एशिया का रहने वाला हूँ। आमिर खान की मान लो मेमोरी चली गई तो आमिर खान कहेगा अच्छा मैं एशिया हूँ, I am in Asia. So amnesia, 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 I am in Asia, ठीक है। आगे the examination और observation of one's own mental and emotional process, अपनी खुद की मेंटल या इमोशनल प्रोसेस पे ध्यान देना, एग्जामिन करना उसको, उसको क्या बोलते हैं भाई? अपनी चीजों पे ही हम ध्यान दे रहे हैं तो हम अपने अंदर झांक के देख रहे हैं, अपने अंदर झांक के देख रहे हैं तो हम इंट्रोस्पेक्शन कर रहे हैं। इंट्रो का मतलब होता है अंदर और इंस्पेक्शन का मतलब होता है किसी चीज का मुआयना करना। जैसे इंस्पेक्टर जाता है, इंस्पेक्टर निरीक्षण करता है, इंस्पेक्टर को हिंदी में बोलते हैं निरीक्षक, तो इंस्पेक्शन को हिंदी में बोलेंगे निरीक्षण। तो खुद का और इंट्रो यानी अंदर का, अंदर का निरीक्षण करना बेसिकली क्या कहलाएगा? Intro inspection. So intro inspection यानी कि अपने अंदर का ही इंस्पेक्शन करना, ठीक है। सो इंट्रो इंस्पेक्शन बेसिकली क्या कहलाएगा?
अपने अंदर का निरीक्षण। Sharpen and accuracy of judgement, sharpness and accuracy of judgement, judgement की शार्पनेस, एक्यूरेसी, उसको बोल देते हैं कीननेस किसी की, या एक्यूमेन भी बोल देते हैं, ये वर्ड दोनों ही आ सकते हैं, कीननेस कह सकते हैं, एक्यूनेस मतलब एक्यूमेन कह सकते हैं। एक्यूमेन का मतलब क्या होता है, जो बड़ा तेज है, तेज तर्रार जो होता है ना, उसको एक्यूमेन बोल देते हैं। सो एक्यूमेन का मतलब कुशाग्रता या तेज दिमाग जो होता है एक्यूमेन कहलाता है। कैसे याद रख लेंगे, देखो अ क्विक मैन, एक तेज आदमी कैसा होगा, a quick man acumen, a quick man acumen, a quick man acumen, a quick man acumen. इस तरीके से आप इसको चार पांच बार जैसे बोल बोल के देखोगे तो इजीली याद हो जाएगा। बाकी भाई बोल बोल के शब्दों को याद जरूर करें, बहुत फायदा होता है। अगला जो आपका वर्ड है something that is strong and last long time without breaking और बिकमिंग वीकर। कोई भी चीज जो कि स्ट्रांग है और लंबे टाइम तक लास्ट करने का मतलब है टिकना, चलना, ठीक है, लॉन्ग टाइम तक विदाउट ब्रेकिंग और बिकमिंग वीकर, कमजोर हुए बिना या टूटे बिना जो लंबे टाइम तक चलती है उसको बोल देते हैं ड्यूरेबल। अब देखो आसान शब्द है, इसको याद करने की ट्रिक नहीं चाहिए। ड्यूरेबल का मतलब ये देखो ड्यूरेशन यानी अवधि, जो ड्यूरेबल है वो एक अवधि में चलेगी। तो वहीं से आपने एक बैटरी का नाम सुना होगा ड्यूरासेल। ड्यूरासेल क्या है, बहुत टाइम तक चलती है। सो ड्यूरासेल की बैटरी बहुत टिकाऊ है, तो टिकाऊ बेसिकली क्या हो जाएगा, ड्यूरेबल, बहुत सिंपल है। आगे one who can read and write, जो पढ़ लिख सकता है उसको क्या बोलेंगे। देखो जो गंवार होते हैं, जो पढ़ लिख नहीं सकते उनको इलिटरेट बोलते हैं, तो जो पढ़ लिख सकते हैं उसको लिटरेट बोल देंगे। अगेन किसी ट्रिक की जरूरत नहीं पड़ेगी, लिटरेट यानी कि जो पढ़ा लिखा है, जो पढ़ सकता है, लिख सकता है, जो शिक्षित है, लिटरेट हो जाएगा, ठीक है। आगे देखेंगे ड्रॉइंग्स और writing on a wall in a public place, किसी पब्लिक प्लेस में किसी दीवार पे कुछ लिखना या कुछ ड्रॉ करना उसको क्या बोलेंगे। देखो इसके लिए वर्ड होता है ग्राफिटी, अच्छा शब्द है, इसको याद करना है, ऐसे शब्दों को पढ़ना ही अक्सर करके आपको परेशान भी करेंगे। सो ग्राफिटी, ग्राफिटी का मतलब क्या है, जो जैसे आपने देखा है ना पब्लिक प्लेस पे, देखो एक तो पोस्टर्स होते हैं जो चिपका देते हैं, एक होर्डिंग्स होती हैं जो बोर्ड ऊपर बड़े बड़े लगे होते हैं, एक ग्राफिटी होता है जो बेसिकली लिख देते हैं या ड्रॉ कर देते हैं, पेंट से कुछ बना देते हैं, ठीक है। आप अक्सर करके देखेंगे इधर उधर बहुत सारे बोर्ड्स लगे होते हैं, या मतलब बोर्ड तो अलग चीज होगी, लिखा रहता है व्हाइट पेंट से। गांव देहात में आपने देखा होगा पता नहीं क्या क्या लिखे रहते हैं, पुराने टाइम पे लिखा रहता था, गुप्त रोगी मिले, ये मिले, वो मिले, अपने अपने एडवर्टीजमेंट कर देते हैं, उसी को ग्राफिटी बोल देते हैं, ठीक है। So graffiti, so graft it on wall, graft करने का मतलब, ग्राफ करने का मतलब क्या है, ग्राफ तो आप समझते हैं ना, G R A P H, ठीक है। सो ग्राफ को डबल एफ से पढ़ लीजिए और इट, ग्राफ इट यानी कि कुछ ड्रॉ करना। So graph it, graph it, graph का मतलब कुछ बनाना और इट यानी कि इस चीज को बना दो और कहां ग्राफ करना है, वॉल पे। सो ग्राफिटी, ठीक है, ग्राफिटी। नेक्स्ट देखेंगे a seat for a passenger on a bicycle और मोटर बाइक।
जो मोटरसाइकिल पे या बाइसिकल पे पीछे की सीट होती है उसको क्या बोलते हैं? उसी को बोला जाता है बेटा पिलियन। क्या बोला जाता है? पिलियन। पिलियन आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं, देखो आप छोटे से थे और आप अपनी साइकिल पे चलते थे और आप अपने पीछे पिल्ला बिठा के रखते थे, तो जो आपके पिल्ला की सीट है पिलियन, ठीक है, उसी को बोल देते हैं। सो पिलियन बेसिकली मोटरसाइकिल या बाइक पे जो सीट होती है उसको बोल देते हैं। अगला देखेंगे, अच्छा actually un unfairly take something belonging to another for one's use, किसी चीज का गबन कर लेना, किसी चीज का घोटाला कर लेना, उसको क्या बोलेंगे? देखो ध्यान देना, इसको बोला जाता है मिस अप्रोप्रिएट करना। मिस अप्रोप्रिएशन का मतलब होता है गबन, घोटाला, ठीक है, पैसा खा जाना। सो मिस अप्रोप्रिएट करना उसके लिए वर्ब है। सो मिस अप्रोप्रिएट, देखो अप्रोप्रिएट का मतलब है सही है और मिस अप्रोप्रिएट का मतलब है गलत। सो दुरुपयोग करना या गबन करना किसी चीज का। तो मिस अप्रोप्रिएट और इनअप्रोप्रिएट, देखो इनअप्रोप्रिएट का मतलब क्या होता है, दोनों वर्ड्स का मीनिंग समझ लेंगे। अगर कोई चीज इनअप्रोप्रिएट है इसका मतलब है वो गलत है, गलत है, खराब है, बेकार है। और मिस अप्रोप्रिएट का मतलब है गबन। सो दोनों शब्द अपने आप में अलग अलग होते हैं, ठीक है। So unfairly take something, misappropriate यहाँ पे वर्ब होती है, ठीक है, और इनअप्रोप्रिएट आपका एडजेक्टिव होता है। इनअप्रोप्रिएट यानी गलत और मिस अप्रोप्रिएट यानी कि गबन करना, दोनों शब्दों में डिफरेंस है, इन दोनों को जरूर याद रख लेंगे भाई, ठीक है। आगे देखेंगे अगला जो आपका क्वेश्चन है, a problem that is so difficult that it can not be answered. कोई क्वेश्चन जो इतना मुश्किल है कि उसको आंसर करना पॉसिबल नहीं है, उसको क्या बोलेंगे? देखो जिस चीज का सोल्यूशन नहीं है उनको इनसॉल्यूबल बोल देते हैं, इनसॉल्यूबल। तो सॉल्यू यानी कि सोल्यूशन, इन यानी कि नेगेटिव, जिसका सोल्यूशन नहीं है। अच्छा, सॉल्यूशन को हम जैसे जब हम केमिस्ट्री पढ़ते हैं तो हम कहते हैं ना, एक हमने मिश्रण लिया और मिश्रण को इंग्लिश में कह देते हैं सोल्यूशन। सो सोल्यूशन यानी कि ऐसी चीजें जो मिक्स हो पाती हैं, तो इनसॉल्यूबल वो चीजें हो जाती हैं जो मिक्स नहीं हो पाती हैं, तो अघुलनशील चीजों को भी इनसॉल्यूबल बोल देते हैं। तो इनसॉल्यूबल के दो आपके सेंस हो सकते हैं, कौन से कौन से दो सेंस हो सकते हैं दोबारा से समझेंगे। एक तो अघुलनशील और दूसरा आपका क्या होता है इनसॉल्यूबल, जिसको सॉल्व ना किया जा सके। तो जिसको सॉल्व ना किया जा सके वो भी, और जो घुलनशील ना हो वो भी, दोनों के दोनों आपके बेसिकली क्या बन जाते हैं, इनसॉल्यूबल। तो इनसॉल्यूबल के दो मीनिंग होते हैं। अगला देखेंगे, a fixed sum paid annually. Annually इसको क्या बोलेंगे? देखो भाई इसको बोल देते हैं एनुइटी। क्या बोल देते हैं? एनुइटी। एनुअल का मतलब होता है सालाना और एनुइटी का मतलब हो जाता है सालाना जो पैसा मिलता है। एक आपने वर्ड सुना होगा ग्रेचुइटी। ग्रेचुइटी का मतलब क्या होता है?
ग्रेचुटी का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कोई भी पैसा जो कि दान में दिया जाता है, ठीक है। तो दान में दिया जाने वाला पैसा ग्रेचुटी और सालाना सालाना तौर पर मिलने वाला पैसा एनुइटी होता है, वार्षिक आय होती है, ठीक है। एनुइटी एनुअल इनकम आंटी बहुत की बहुत ज्यादा है। आगे देखेंगे a style of cooking food. देखो ये बहुत सिंपल सा वर्ड है, कई बार पूछा गया पहले भी, तो याद रख लेंगे। जो स्टाइल ऑफ कुकिंग फूड है इसको बोला जाता है क्यूसाइन। क्या बोला जाता है? क्यूसाइन। क्या बोला जाता है? क्यूसाइन। क्यूसाइन बेसिकली रसोई से संबंधित व्यवस्था जो होती है उसको बोल देते हैं, ठीक है। अगला आपका वर्ड है an animal with a spinal cord. Spinal cord आप मान सकते हैं रीढ़ की हड्डी जिन एनिमल्स में होती है उसको क्या बोल देते हैं, सॉरी स्पाइनल कॉर्ड जिसमें होती है उसको क्या बोल देते हैं आपका, इसको बोल देते हैं वर्टेब्रेट्स। क्या बोला जाता है? वर्टेब्रेट्स, ठीक है। सो रीढ़ की हड्डी स्पाइनल कॉर्ड बेसिकली जिनमें होती है उनको क्या बोला जाता है? वर्टेब्रेट्स बोला जाता है, वर्टेब्रेट्स बोला जाता है। आगे देखेंगे able to to be happy, खुश होने लायक, सक्सेसफुल होने लायक, अगेन आफ्टर समथिंग डिफिकल्ट और बैड, मतलब कुछ बुरा हो गया है उसके बाद भी अगर कोई व्यक्ति खुश हो सकता है, अपने आप को संभाल पा रहा है, उस उस क्षमता को क्या बोलेंगे? उस क्षमता को बोलेंगे भाई रेजिलियंस। क्या बोला जाएगा? तो संभालने की जो क्षमता है वो रेजिलियंस कहलाती है, रेजिलियंस कहलाती है। रेजिलियंस कैसे याद रख लेंगे? देखो भाई रिस्क को साइलेंट होके संभाल जो लेगा वही रेजिलिएंट होगा। रेजिलिएंट वो व्यक्ति जो चीजों को संभाल लेता है, रेजिलियंस उसके संभालने की क्षमता। तो जो जो रिस्क को साइलेंट होके संभाल लेगा वही रेजिलिएंट कहलाएगा। सो रिस्क को साइलेंट होके संभालना रेजिलिएंट, रिस्क को साइलेंट होके संभालना रेजिलिएंट, ठीक है। अगला आपका वर्ड है इजीली हर्ट इमोशनली। ऐसा व्यक्ति जिसको आसानी से इमोशनली हर्ट किया जा सकता है उसको क्या बोलेंगे? देखो जो बहुत आराम से हर्ट किया जा सकता है उसको बोलते हैं सेंसिटिव। बड़ा सेंसिटिव है, थोड़ी सी बात का बुरा मान जाता है, सेंसिटिव बहुत सिंपल वर्ड है, सेंसिटिव। अगला आपका वर्ड है अ ग्रुप ऑफ पीपल। लोगों के ग्रुप को क्या कहा जाता है भाई? लोगों के ग्रुप को, देखो लोगों के ग्रुप कई प्रकार के हो सकते हैं। मॉब है, ऐसे लोग सामान्यतः जो वायलेंट हो सकते हैं उनको मॉब मॉब बोल देते हैं, ठीक है। उसके अलावा एक वर्ड होता है क्राउड। क्राउड मतलब भीड़, जस्ट भीड़, हम कहते हैं बहुत क्राउड है। अगर कोई जगह बहुत भीड़ भाड़ वाली, हम बोल देते हैं बड़ी क्राउडेड जगह है। क्राउडेड यानी कि जहाँ पे लोगों का आना जाना रहता है, तो क्राउड यानी कि जहाँ पे भीड़ है। अगला आपका वर्ड है स्पीयर, यानी कि तीर कह सकते हैं, used for hunting large fish, तीर कह सकते हैं या जो कांटा होता है उसको बोल देते हैं। तो वो स्पीयर जो बड़ी बड़ी मछलियों को मतलब करने के लिए, तो इसको हारपून बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हारपून। हारपून बोलते हैं। मछली पकड़ने के लिए धारदार भाला जो होता है, ठीक है, तीर कह लो, भाला कह लो, भाला बोलते हैं, हालांकि स्पीयर तीर नहीं, ठीक है, भाला, वो एग्जैक्ट हिंदी वर्ड दिमाग से गायब था, ठीक है, भाला, ठीक है। तो ये होता है इस ये, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? हारपून। क्या बोलते हैं? हारपून। हारपून कैसे याद रख लेंगे? देखो जब आप छोटे छोटे कांटे डाल के हार जाओ तो फिर ऐसा स्पून, ऐसी चम्मच डालो कि बड़ी से बड़ी मछली फंस के आ जाए। तो हारपून हारने के बाद जो स्पून हम फेंकते हैं, ये जो चम्मच से हम फेंकते हैं, वही है हारपून, ठीक है। अगला आपका वर्ड है अ रूम, एक कमरा या फिर लार्ज कबोर्ड।
फॉर स्टोरिंग फूड, जो खाना रखने के लिए जगह होती है, एक कमरा कह सकते हैं, मतलब किचन के पीछे की जो जगह होती है उसके लिए बेसिकली यूज करते हैं इसको। इसको लार्डर बोलते हैं। लार्डर क्या बोलेंगे? लार्डर। तो गोदाम या भंडार जो किचन के पीछे की साइड में होता है, जहां पर हम अक्सर करके खाना वगैरह रखते हैं, उसको लार्डर बोलते हैं। तो देखो लोड करो ऑर्डर, ठीक है, गोदाम से लोड करने के लिए जो ऑर्डर आते हैं वही, जैसे मान लीजिए आप एक फूड डिलीवरी वो चला रहे हैं, आपके पास में जो ऑर्डर आते हैं, आप ऑर्डर को लोड करने से पहले जहां पर रखते हैं वही लार्डर है। सो लोड करने से पहले जहां ऑर्डर होता है वही लार्डर है, लोड करने से पहले जहां पर ऑर्डर होता है वही लार्डर है, लार्डर है। अगला देखेंगे, a place where objects of importance are exhibited, यानी कि एक ऐसी जगह जहां पे ऑब्जेक्ट्स ऑफ इंपॉर्टेंस, यानी कि ऐसे चीजें जो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, जो महत्वपूर्ण हैं, वो दिखाई जाती हैं। एग्जिबिट करने का मतलब है जिनका एक तरीके से एग्जीबिशन किया जाता है, जिनका प्रदर्शनी की जाती है, तो वो उसको म्यूजियम बोलते हैं। म्यूजियम में रखी जाती है ना महंगी महंगी चीजें। सो म्यूजियम यानी कि वो जगह जहां पर संग्रह किया जाता है ऐसी चीजों का जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, जरूरी है, ठीक है, म्यूजियम। अगला वर्ड है आपका a person above hundred years in age, एक व्यक्ति जिसकी एज सौ साल से ऊपर हो उसको क्या बोलेंगे? भाई सौ साल से ऊपर की एज के व्यक्ति को बोल देते हैं। लाइक देखो आपने वर्ड सुना होगा, एक होता है सेक्साजेनेरियन, ऑक्टाजेनेरियन, सेप्टोजेनेरियन, ठीक है, नॉनाजेनेरियन, और एक होता है आपका सेंटिनेरियन, ठीक है। सो सेंटिनेरियन का मतलब है सौ, सेक्सा यानी कि साठ, सेप्टा यानी कि सत्तर, ऑक्टा अस्सी होता है, नोना आपका नब्बे होता है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे इनको। तो एक सौ एक साल के हैं ये लोग, ठीक है। तो अ पर्सन है वो हंड्रेड ईयर्स इन एज। आगे देखेंगे अगला है आपका policy of racial discrimination. Racial discrimination की जो पॉलिसी है उसको क्या बोला जाता है? ये शब्द बेसिकली हिस्ट्री से लिया गया है, और हिस्ट्री में आप अगर साउथ अफ्रीका की हिस्ट्री पढ़ोगे नेसल नेल्सन मंडेला के टाइम की, तो आप वहां पे पाओगे अपार्थीड नाम की एक रिजीम चली थी जिसमें काले लोगों के साथ में दुर्व्यवहार किया जाता था, तो अपार्थीड उसी को कहा जाता है। अपार्थीड क्या कहा जाता है इसको? अपार्थीड कहा जाता है। रंग भेद का जो कानून है उसको बोलते हैं, ठीक है। कैसे याद रख सकते हैं? अपार्थीड यानी apart from the same ID, जो एक जैसे गोरे गोरे लोग थे वो जो अलग थे, उन जिन उनसे जो लोग अलग थे, अपार्ट फ्रॉम थे, अपार्ट का मतलब दूर, अलग थे, तो उनको दूर करते थे सेम आईडी वालों, मतलब सेम आईडी यानी गोरे गोरे, बाकी अलग, सबको अलग कर दो, तो अपार्थीड बोल रेजिम कही गई थी। अब फोर फुटेड एनिमल, एक ऐसा एनिमल जिसके चार पैर हो, उसको क्या बोलेंगे भाई? इसको बोल देते हैं, देखो एक होता है आपका बाईपेड जिसके दो पैर हो, एक होता है आपका क्वाड, क्वाड का मतलब भी होता है चार देशों का ग्रुप, मतलब आपने सुना होगा ना quad countries, India, Australia, Japan और और अमेरिका क्वाड बना रही है ना। सो क्वाड यानी कि चार, सो क्वाड्रप्ट का मतलब क्या हो जाएगा बेसिकली?
क्वाड्रप्ट का मतलब क्या हो जाएगा, यानी कि चार पैर वाला कोई जानवर। सो क्वाड्रप्ट, सो क्वाड का मतलब चार और पैड यानी कि पैर, जिसके चार पैर हों। भाई आपकी दोनों किताबें कॉम्प्रिहेंशन क्रांति, Vocab संजीवनी अवेलेबल है फ्लिपकार्ट, अमेजोन, बुकस्केप हर जगह। बाकी भाई ये हमारा वीओडी बैच है, ये भी अवेलेबल है आपका फ्लिपकार्ट, अमेजोन, सॉरी वीओडी बैच, थोड़ा सा जल्दी जल्दी में, ठीक है। वीओडी जो बैच है ये भी आपका अवेलेबल है आरजी विक्रमजीत ऐप पे 699 में लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में। बाकी Vocab संजीवनी के अलावा सीपीओ वॉरियर नाम की भी आपकी किताब है, ये किताब भी आपकी बड़ी अच्छी है, सीपीओ के लिए बड़ी अच्छी प्रैक्टिस बुक है। बाकी भाई इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो करें और टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लें, english by prashant sir and vocab wonders by prashant sir. थोड़ा सा स्पीड में चला मैं, जानबूझ के स्पीड में चला क्योंकि थोड़े से आसान शब्द ज़्यादा थे, मुश्किल शब्द थोड़े से कम थे। बाकी अगली क्लास से स्पीड को थोड़ा सा डाउन करेंगे और कंटेंट का लेवल जो है उसको इंप्रूव करते हुए सिर्फ और सिर्फ उन वर्ड्स की बात करेंगे जो आपको परेशान करने वाले हैं। सो अगली एक भी क्लास आपको मिस नहीं करनी है। आगे आने वाली कुछ 15-20 जो क्लासेस हैं उनके अंदर कंप्लीट संजीवनी को कवर कर देंगे और वो शब्द कवर करेंगे जो आपको सबसे ज़्यादा परेशान करने वाले हैं। आज के लिए रखेंगे इतना ही, बाकी मिलेंगे अगली क्लास में। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।